मेवात में बार बार तेंदुआ आने से लोगों में दहशत का माहौल। पंद्रह दिन में तीन बार देखा गया तेंदुआ। नूंह घाटी में दंपति पर हमला कर महिला को किया घायल। अरावली में घूम रहे कई तेंदुआ, लोग भयभीत। बता दें, नूंह के नलहड़ मंदिर और सीलखो गांव तक अरावली पहाड़ में पिछले तीन हफ्तों से एक तेंदुए की हलचल दिखाई दे रही है। बीते पंद्रह दिन में करीब तीन बार तेंदुआ आबादी क्षेत्र के नजदीक पहुंचकर अपने दर्शन करा चुका है। इसके अलावा गत शनिवार को भी तेंदुए ने नूंह घाटी में रात के समय में मोटरसाइकिल सवार एक दंपति पर हमला कर दिया, जिसमें महिला घायल हो गई। इसे नूंह घाटी से लोग रात में सफर करने से भी डर रहे हैं। अरावली क्षेत्र से सटे गांव में रहने वाले पशुपालक अपने पशुओं की सुरक्षा को लेकर चिंतित हैं। बता दें कि गत 23 फरवरी को नूंह के नलहड़ मंदिर परिसर में अचानक तेंदुआ दिखने से हड़कंप मच गया था। तेंदुआ करीब 20 मिनट तक मंदिर परिसर के समीप एक चट्टान पर बैठ रहा। उस दौरान स्थानीय लोगों ने मोबाइल से वीडियो और फोटो लेने शुरू कर दिए। इसके अलावा दूसरे दिन फिर मंदिर परिसर के नजदीक तेंदुआ दिखाई देने से लोग भयभीत हो गए। मंदिर परिसर, आपको बता दें कि मंदिर परिसर में मंदिर के प्रबंधन से जुड़े लोगों ने भी श्रद्धालुओं से अकेले न आकर समूह में आने की अपील की है। नलहड़ मंदिर प्रबंधन से जुड़े राज चोपड़ा ने कहा है कि पहले भी कई बार क्षेत्र में तेंदुआ आ चुका है। इसके अलावा बीते शनिवार को रात नूंह से मोटरसाइकिल पर सवार होकर तावड़ू की ओर आ रहे दंपति पर घाटी में तेंदुआ ने हमला कर दिया, जिसमें महिला घायल हो गई। जबकि हमला करने के बाद तेंदुआ अरावली क्षेत्र में लापता हो गया। घायल महिला को तावड़ू शहर में एक निजी अस्पताल में उपचार के लिए ले जाया गया। पीड़ित जावेद का कहना है कि रात 10 बजे के करीब तेंदुए ने उनकी पत्नी के पैर में खरोंच मारकर घायल कर दिया था। अरावली क्षेत्र से सटे गांव सीलखो, नूरपुर, ढिलमकी, छारोड़ा, रहना, टपकन, नलहड़ आदि में रहने वाले पशुपालकों को भी चिंता अब सताने लगी है। सभी पशुओं की सुरक्षा को लेकर भयभीत हैं और मोटरसाइकिल से आवागमन करने से लोग डर रहे हैं। इस संदर्भ में नवनियुक्त जिला वन अधिकारी प्रदीप ने मोबाइल पर बातचीत करते हुए कहा है कि वन जीव विभाग को इस संबंध में सूचित कर लोगों की सुरक्षा हेतु जरूरी कदम उठाए जा रहे हैं। आप देख रहे हैं लियाकत अली की रिपोर्ट। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।
आ, असल में हम नूह नल्लड़ मेडिकल से आ रहे थे, मैं और मेरी वाइफ दोनों। तो हम वहाँ से दस बजे चले तो ये सवा दस या साढ़े दस का टाइम होगा लगभग। तो जैसे ही हम टावर के से हमने टर्न लिया, घूमे इधर की तरफ, तावड़ू की तरफ, तो अचानक एक तेंदुआ निकला सफ़ेद कलर का और उसने बहुत ही फुर्ती से जो है कि हमारे ऊपर हमला किया। उस हमले में मैं तो बच गया, लेकिन मेरी मिसेज के पैर पर उन्होंने बाइट की, बहुत तेज़ी से पंजा मारा या दांत। तो चूंकि डर का अचानक माहौल हो गया था तो समझ नहीं पाए। बहरहाल बहुत तेज़ लहूलुहान हो गई, खून काफ़ी बहा है। फिर हम वहाँ से आकर के नीचे हमने सीलखू में बाइक रोक करके देखा तो सच में बहुत ज़्यादा खून बह रहा था। उसके बाद हम जो है कि एक हॉस्पिटल में गए, निजी हॉस्पिटल में, रात का टाइम था तो फर्स्ट एड हमने वहाँ से टीटी वगैरह के इंजेक्शन लिए, बाकी दिन में रेबीज लगवा लिया।
अब कैसी तबीयत उनकी?
अब देखिए तो एक एनिमल बाइट तो है तो उससे पूरे पैर में दर्द है, इन्फेक्शन के हमें लग रहा है, तो हॉस्पिटल वालों ने इन्फेक्शन की कुछ एंटीबायोटिक चलाई हुई हैं, बाकी अभी दर्द है बहुत ज़्यादा।
कितने बजे की वारदात होगी करीब रात की?
ये रात के साढ़े दस या सवा दस का टाइम होगा।